हेलो बच्चों, आपका हमारी Atma Academy चैनल में स्वागत है। मैं आज क्लास ट्वेल्थ का एक टॉपिक डिस्कस कर रहा था, Gauss Theorem. तो मैंने Gauss theorem, electric vector, electric flux और एरिया वेक्टर ये सब बता दिया है हमने। आज उसके एप्लीकेशन हम बताने जा रहे हैं। एक टॉपिक है intensity of electric field near a uniformly charged straight wire of infinite length. एक स्ट्रेट wire है जो इनफाइनाइट लेंथ का है। हमने कहा भाई ये एक स्ट्रेट wire है, इसकी लेंथ इनफाइनाइट है। अब वायर हमको इसलिए ऐसे दिखाना पड़ा कि इसमें चार्ज दिखाना चाहते हैं, इसकी जो लेंथ है वो इनफाइनाइट है, ठीक है। अब हम जब इसको चार्ज देंगे तो चार्ज क्या होगा, वो पूरी वायर में यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, ठीक है। यानी पूरा जो चार्ज है वो पूरे वायर में यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हो गया, ठीक है। अब हम इसका चार्ज निकालें कैसे, तो आपको याद होगा पहले वाले वीडियो में हमने बताया है कि जब ऐसा कभी होता है तो हम इसका छोटा सा पार्ट ले लेते हैं और उसका चार्ज निकाल लेते हैं। तो हमने मान लिया कि let lambda be linear charge density, linear charge density. Linear charge density का मतलब क्या हुआ, यूनिट लेंथ में जो चार्ज की वैल्यू है वो लैम्डा है। यूनिट लेंथ में जो है जो चार्ज है वो लैम्डा है। तो लैम्डा हो गया आपका लीनियर चार्ज डेंसिटी, रेखीय, अ, क्या कहेंगे इसको, रेखीय घनत्व, आवेश का रेखीय घनत्व, लीनियर चार्ज डेंसिटी, यानी यूनिट लेंथ में जो इसका चार्ज है वो लैम्डा है, ठीक है। और there is a point P where I have to find the electric field, यानी एक इनफाइनाइट लेंथ का वायर है, उसको चार्ज दिया गया है। अब चार्ज कितना दिया गया है, मान लेते हैं क्यू दिया गया है, तो पूरा वायर में वो जो है डिस्ट्रीब्यूट हो गया है। और there is a point P at distance R from this wire at which electric field is required. अब पॉइंट पी कहां पे होगा, आर डिस्टेंस पर। ये मेरे पास वायर है, आर डिस्टेंस पे एक वायर, एक पॉइंट है, वो कहीं भी हो सकता है चारों तरफ। तो हमने क्या बताया था कि आपको इस एक गॉसियन सरफेस खींचना पड़ेगा जो कि इस पी से होकर के जाएगा। तो हमने क्या किया, इस वायर का एल लेंथ माना और एल लेंथ में हमने एक गॉसियन सरफेस खींच दिया। ये गॉसियन सरफेस खींचा हमने, इस प्रकार से गॉसियन सरफेस खींचा गया है, एक सिलेंड्रिकल गॉसियन सरफेस हमने खींच दिया।
ठीक है, ये एल लेंथ का गॉसियन सरफेस है, इसकी लंबाई हमने एल मान ली है। और ये सरफेस कहां से होकर पास हो रहा है, हमने कहा था उस पॉइंट से होकर पास होना जरूरी है जिस पॉइंट पे आपको electric field निकालना है। और दूसरी बात यह है कि वो जो गॉसियन सरफेस आप खींचें वो थोड़ा सिमेट्रिकल होना चाहिए। तो आप क्या कहेंगे, let lambda is the, uh, surface, uh, linear charge density and we have given the charge to any wire of infinite length. There is a point P at distance r, at distance r from the wire at which the electric field is required. We draw a Gaussian surface. Gaussian surface कैसा खींचेगा? वायर के चारों एक सिलेंड्रिकल सरफेस खींचेगा। कितना बड़ा सिलेंडर होगा? नियमतः इनफाइनाइट लेंथ का होना चाहिए, लेकिन हमने एल लेंथ का एक सिलेंडर खींच लिया है। ये है आपका है गॉसियन सरफेस। जीएस का मतलब गॉसियन सरफेस शॉर्ट में हम लिख रहे हैं। अब electric field निकालने का तरीका क्या होता है? हमने बताया था कि भाई आप क्या करेंगे, एक छोटा सा यहां पर सरफेस एलिमेंट लीजिए, ये डीएस होगा, ये डीएस होगा, और electric field की दिशा क्या होगी? प्लस से दूर, तो electric field की डायरेक्शन भी यही होगी। तो पहले आप निकालेंगे electric flux through the small surface element, इससे इलेक्ट्रिक फ्लक्स हम निकालते हैं क्योंकि हमको पूरे गॉसियन सरफेस से निकालना है। ठीक है, तो हम निकालेंगे इलेक्ट्रिक फ्लक्स। पहले तो डायग्राम के बारे में लिखेंगे थोड़ा बहुत। Electric flux through the small surface element या एरिया एलिमेंट जो भी आप कहें, small surface element DS, D phi E, क्या फॉर्मूला बताया गया है? E डॉट डीएस। ई और डीएस के बीच एंगल कितना है? दोनों ही पैरेलल हैं, तो एंगल विल बी जीरो डिग्री, तो this will be E DS cos zero, यानी कॉस जीरो की वैल्यू वन होती है, तो ई डी एस। ये हो गया आपका flux passing through small area element. अब हम निकालेंगे कि भाई टोटल गॉसियन सरफेस से फ्लक्स कितना पास हो रहा है, तो electric flux passing through, passing through the whole Gaussian surface, whole Gaussian surface. तो जब हम फाई ई निकालेंगे तो क्या बताया गया, इसको आप क्लोज इंटीग्रल कर दो ई डॉट डी एस को, इसको क्लोज इंटीग्रल हमने कर दिया। अब जरा समझिएगा, एक चीज हम इसमें छोड़ रहे हैं, वो अभी हम बताते हैं थोड़ी देर में। तो ये हो गया phi E is equal to Close integral E D S cos zero, ये ई डी एस निकल आया है। अब जरा समझिएगा, हमने यहां पर गॉसियन सरफेस में टॉप और बॉटम नहीं लिया है अभी। जरा यहां टॉप पे आइए, टॉप पे ये टॉप है, इसका एरिया एलिमेंट किधर होगा? हमने कहा था एरिया एलिमेंट हमेशा सरफेस के नॉर्मली आउटवर्ड होता है, आउटवर्ड होता है। यानी यहां का अगर एरिया एलिमेंट लिखेंगे तो यहां से बाहर की तरफ, यहां लिखेंगे तो यहां से बाहर की तरफ। तो ये हो गया एरिया एलिमेंट डीएस, राइट, या डी एस वन, और ये हो गया electric field. अब बताइए दोनों के बीच एंगल कितना है? 90 डिग्री। तो फ्लक्स कितना होगा? E cos 90, E, E D S cos 90, zero हो जाएगा। अब बॉटम पे आइए, बॉटम में ये area element direction perpendicular outward D S two, ये electric field angle 90 degree, तो फ्लक्स जीरो। यानी at the top and the bottom of the Gaussian surface the electric flux will be zero. यहां लिख, लिख देंगे कि at the top and bottom of Gaussian surface electric flux will be zero. Reason is clear from the diagram, the angle between E and ds is 90 degree and cos 90 is 0. ठीक है, तो यानी कि आपको केवल यही EDS निकालना है। तो अब इसको निकाल लेते हैं। देखिए प्रूफ कैसे किया जाता है ये बताया जा चुका है कि पहले मैं E डॉट ds से अपना इलेक्ट्रिक फ्लक्स निकालूंगा, अपना कैलकुलेशन करूंगा, फिर हम कहेंगे कि मेरे हिसाब से ये इलेक्ट्रिक फ्लक्स आया है और गॉस के हिसाब से Q अपॉन एप्सिलॉन नॉट होता है, और दोनों वैल्यूज को हम इक्वेट कर देंगे। देखिए, so phi E is equal to E तो बाहर हो जाएगा, क्लोज इंटीग्रल ds, इस सिलेंडर का सरफेस एरिया कितना होगा, ये वाला क्यों लेना है आपको, क्योंकि टॉप और बॉटम का एरिया नहीं कंसीडर करेंगे क्योंकि वहां पर फ्लक्स नहीं पास हो रहा है। तो आपने अगर पढ़ा हो टू पाई आर एच तो टू पाई आर एल, ये आपका फ्लक्स हो गया आपके कैलकुलेशन के हिसाब से। ठीक है, अब मेरे हिसाब से, मेरे मतलब गॉस के हिसाब से, by Gauss theorem, by Gauss theorem phi is equal to क्या होता है, Q upon epsilon naught. Q कौन सा, जो इस गॉसियन सरफेस ने बंद कर रखा है, जो इस गॉसियन सरफेस के अंदर है। हमने पूरे वायर को कितना चार्ज दिया है वो हमको नहीं मालूम, हमने एक बहुत बड़ा सा क्यू चार्ज दिया है, वो इसमें डिस्ट्रीब्यूट हो गया है, वो हम कैलकुलेट नहीं कर रहे हैं, हम केवल गॉसियन सरफेस का ले रहे हैं। ठीक है, हमने यूनिट लेंथ का चार्ज क्या बताया है, लैम्डा, और लेंथ इसकी कितनी है, एल, तो इसका कितना हो जाएगा, लैम्डा एल, यानी ये हो जाएगा lambda L upon epsilon naught, equation number two.
ये मेरा फ्लक्स, ये गॉस का फ्लक्स, दोनों फ्लक्स कैसे होंगे, आपस में सेम होंगे। डायग्राम रब कर रहे हैं तो आप लिखेंगे इक्वेटिंग या by equation 1 and 2, दोनों फ्लक्स को इक्वेट कर दीजिए, you will get the value by equation 1 and 2। तो ये हो जाएगा आपका E into 2 pi R L is equal to lambda L upon epsilon naught. तो जब ई निकालेंगे तो क्या आएगा, ये इधर ले जाओ, 1 अपान 2 पाई के साथ इसकी रिश्तेदारी आ जाएगी, तो 2 पाई एप्सिलॉन नॉट, ये ऊपर लैम्डा एल, नीचे आर एल, एल कट जाएगा, E is equal to 1 upon 2 pi epsilon naught into lambda upon R. तो ये आपका electric field due to a straight uniformly charged straight wire of infinite length. ठीक है, अब इसकी अगर इसको वेक्टर फॉर्म में लिखना चाहें तो डायग्राम में फिर पहुंचिए आप। डायग्राम में मैंने ये सिलेंडर बनाया था, ठीक है, ये वायर था, ये आर था, और आर की डायरेक्शन में ही ई है। और हमने बताया है कि भाई जिस वेक-, जिस चीज को वेक्टर फॉर्म में लिखना हो, जिस डायरेक्शन में उसकी वैल्यू आपको मिल रही हो, उस डायरेक्शन के यूनिट वेक्टर से मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो अगर मुझे इन वेक्टर फॉर्म लिखना होगा, वेक्टर फॉर्म, तो E is equal to 1 upon 2 pi epsilon naught lambda upon R into R cap, ये आप लिख देंगे तो this will come in the vector form. तो ये हो गया intensity of electric field near a uniformly charged straight wire of infinite length. ठीक है, नेक्स्ट टॉपिक देखिए, थोड़ा टेक्निकल टॉपिक है, थोड़ा सावधान होकर देखिएगा क्योंकि कंसेप्चुअल चीजें यहां पर बहुत है। अगला टॉपिक है intensity of electric field, intensity of electric field near a infinite plane charge of non infinite near a, हाँ, ये हेडिंग है infinite plane, infinite plane charged non conducting sheet, plane charged sheet लिख दो या नॉन कंडक्टिंग शीट लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है, केवल शीट लिख सकते हैं, नॉन कंडक्टिंग शीट। जरा समझिएगा ये इनफाइनाइट का मतलब क्या होता है। क्या ऐसा हो सकता है कि कोई शीट इनफाइनाइट एरिया की हो?
अब भाई हम तो उसमें बट कर नहीं सकते, वो तो उन्होंने कहा है तो हो ही सकता होगा, लेकिन थोड़ा प्रैक्टिकली समझिएगा। अगर कोई शीट है आपकी, इतनी बड़ी शीट है और आप बहुत छोटा सा पॉइंट है आप, और बहुत नजदीक इसके आ जाओ, वेरी क्लोज टू इट, तो आपको ये बहुत बड़ी दिखाई पड़ेगी। आपने पिक्चरों में देखा होगा या किसी धार्मिक उसमें कि जब कोई एक लार्ज बॉडी करता है अपने आप को, तो आप उसके सामने अपने आप को छोटा समझते हैं, तो आपको ऐसे देखना पड़ता है। यानी शीट के अगर नजदीक आप आएंगे, शीट को देखेंगे तो ऐसे देखना पड़ेगा, तो आपको क्या लगेगा, ये इनफाइनाइट शीट है, इनफाइनाइट एरिया इसका है, ये मान के हम चलते हैं, ठीक है। नॉन कंडक्टिंग शीट दिया हुआ है। देखो नॉन कंडक्टिंग और कंडक्टिंग का मतलब क्या होता है? कंडक्टिंग में जो भी हम चार्ज देते हैं वो चार्ज उसके आउटर सरफेस पे रिसाइड करते हैं, बाहर चले जाते हैं, ठीक है। और नॉन कंडक्टिंग में क्या होता है कि जो भी चार्ज देते हैं, जहां भी देंगे वहीं चार्ज रखा रहेगा, यानी पूरी शीट में, पूरे वॉल्यूम में वो फैल जाते हैं। फिलहाल हम plane sheet के बारे में बात कर रहे हैं, तो शीट की हम विड्थ नहीं लेंगे। तो हमने कहा ये एक शीट है, ये कोई शीट है इस प्रकार से, और इसको हमने चार्ज प्लस दे रखा है। कितना दिया मुझे नहीं मालूम, बहुत बड़ी शीट है तो चार्ज बहुत सारा, एक ढेर सारा हमने इसको पूरा बोरा भर चार्ज दे दिया है, और ये चार्ज चारों तरफ इसके फैल गया है, ठीक है। इस प्रकार से चार्ज इसमें फैला हुआ है, ठीक है। और यहां पर एक पॉइंट P है, वो यहां भी हो सकता है और यहां भी एक पॉइंट हो सकता है, किसी डिस्टेंस पे हो सकता है, जिस पर आपको, अ, electric field निकालना है। तो आप लिखेंगे कि let charge is given, charge कितना गिवन मुझको नहीं मालूम है, charge is given to the sheet of infinite plane, या इ-, नहीं, टू द शीट लिख दो, इनफाइनाइट तो ये शीट। एंड अब प्रॉब्लम है कि पूरा चार्ज निकालें कैसे, तो हमने मान लिया let surface charge density, surface charge density क्या है, सिग्मा, यानी इसके यूनिट एरिया का जो चार्ज है वो सिग्मा है, यानी इसका जो सरफेस चार्ज डेंसिटी कितना है, सिग्मा है। और इस शीट के दोनों तरफ चार्ज रहा होगा, इधर भी दिखे, दिखाई पड़ेगा, इधर से भी दिखाई पड़ेगा, इधर भी electric field होगा, इधर भी electric field होगा। तो electric field निकालें कैसे, तो हमको एक गॉसियन सरफेस बनाना पड़ेगा। तो हमें जिस पॉइंट पे आपको electric field निकालना है वहां से गॉसियन सरफेस ऐसा बनाना पड़ेगा, अपने हिसाब से बनाएंगे आप, जो <laughs> जिसके अंदर थोड़ा चार्ज इंक्लोज हो जाए, ठीक है। तो हमने क्या किया, एक गॉसियन सरफेस में य-, पहले इसको हमने एक सिलिंड्रिकल शेप दे दिया, हमने इसको बंद कर दिया। आप ऐसे भी बंद कर सकते हैं और आप इसको क्यूबाइडल शेप भी दे सकते हैं, ठीक है। गॉसियन सरफेस ऐसी भी हो सकती है, एनसीईआरटी में आप देखेंगे तो ये गॉसियन सरफेस उन्होंने बनाई है, ऐसी सरफेस बनाई है, ये पॉइंट यहां पर लाई कर रहा है।
तो सरफेस कैसी भी आप बना सकते हैं, हमने बताया था कि सरफेस किसी भी शेप की आप बना सकते हैं, ठीक है। तो हमने एक गॉसियन सरफेस ऐसी बनाई और ये हमने चार्ज इनक्लोज कर दिया इस शीट का, ठीक है। और या यूँ समझिएगा, सम-, इसको हमने किस प्रकार से किया है, अ, इसको कैसे समझाया जाए। देखिए ये गॉसियन, ये सरफेस है, इसको हमने चार्ज दिया था, हमने यहाँ पर छोटा सा एरिया लिया है और इस एरिया में हमने एक सिलेंडर ऐसे निकाल दिया है और ऐसे निकाल दिया है, एक सिलेंडर इसके आर पार कर दिया है, ठीक है। तो ये गॉसियन सरफेस है। तो इसी प्रकार से यहाँ भी इसको इधर ही निकाल दो, ये गॉसियन सरफेस है, ये एरिया ए है, ये एरिया भी ए है, ठीक है। यहाँ पर पॉइंट क्यू है, यहाँ पर पॉइंट पी है, ये पूरा गॉसियन सरफेस है, नहीं है। द-, अब देखिए इस गॉस, अच्छा इसका एरिया यहाँ भी ए है, यहाँ भी ए है, यहाँ भी ए है, नहीं है। जो electric field होगा यहाँ पर वो किधर होगा, बाहर की तरफ, और यहाँ किधर होगा, बाहर की तरफ, सेम होगा। यहाँ पर जो, अ, एरिया वेक्टर है वो बाहर की तरफ, यहाँ भी एरिया वेक्टर बाहर की तरफ नहीं होगा। अब देखिए हमको इलेक्ट्रिक फ्लक्स निकालना है, कितने सरफेस हैं, तीन सरफेस हैं, एक सरफेस ये, एक सरफेस ये और एक सरफेस ये जो ये वाला है, ये भी तो सरफेस है, लेकिन यहाँ पर जो एरिया वेक्टर है वो, वो किधर की ओर होगा, बाहर की तरफ होगा, डी ए वन नहीं होगा। इसको आप डी लिख सकते हैं, छोटा सा एरिया एलिमेंट लिख सकते हैं, ये, ये पूरा एरिया ए माना है, इसका छोटा सा पार्ट आप लिख सकते हैं, ऐसे बनाइएगा, अ, ये पूरा एरिया ए है, इसका छोटा सा पार्ट आप लिख दो डी एस, ठीक है, इसका छोटा सा पार्ट लिख दो डी एस। इसको साफ साफ थोड़ा बना दीजिएगा, और गंदा वैसे भी राइटिंग गंदी है, थोड़ा गंदा दिख भी रहा है। ये पूरा एरिया आपका ए है, ये पूरा एरिया ए है, ठीक है, ये पूरा एरिया ए है, ये इस पॉइंट को इनक्लोज किया है, ये पूरा एरिया ए है, ठीक है। हमने इसका छोटा सा पार्ट लिया है, ये एरिया डी एस है और ये electric field है, ये एरिया डी एस है, ये electric field है, ठीक है। अब कितने सरफेस हैं, एक ये कर्व वाला सरफेस है, एक ये वाला है, ये एक ये वाला है। डायग्राम तो क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अब हम निकालेंगे कि द इलेक्ट्रिक फ्लक्स, तो पहले लिखेंगे कि we draw Gaussian surface, Gaussian cylindrical surface या क्यूबाइडल सरफेस। अगर क्यूबाइड आप खींचोगे तो क्यूबाइडल सरफेस ऐसे पार होगा आर पार, तो ये पी को कंटेन करेगा, ये electric field होगा, ये एरिया वेक्टर होगा। इधर देखिए ये electric field होगा, ये एरिया वेक्टर होगा, और यहाँ हर जगह एरिया वेक्टर electric field के परपेंडिकुलर हो जाएँगे, तो वैसे भी वहाँ इलेक्ट्रिक फ्लक्स जीरो हो जाना है, ठीक है। तो the electric flux passing through, हम टोटल निकाल रहे हैं, total electric flux passing through the entire Gaussian surface, entire Gaussian surface. Actually में गॉसियन सरफेस जो आपने बनाई है ना, वो ऐसी सरफेस बनाई है आपने, ये सरफेस आपने बनाई है, एक ये बनाया है, एक इधर बनाया है, इधर ये electric field है, ये डीएस है, इधर ये electric field है, ये डीएस है, और इधर ये डीएस है, और ये electric field है, ठीक है, ये electric field है। तो यहां पर तो फ्लक्स जीरो हो जाएगा, केवल ये और ये सरफेस आपको दिखाना है, ये एरिया दिखा जरूर दीजिएगा, जैसे एग्जामिनर को ये क्लियर हो जाएगा कि आपको क्लियर हो गया है कि आप एग्जामिनर को क्या क्लियर कराना चाहते हो, ठीक है। नहीं तो अगर कंफ्यूजन हो सकता है, वो कहेगा आपने कर्व सरफेस दिखाया ही नहीं है। देखिए इसको कैसे करेंगे, अब इसको आप इंटीग्रेट कर दीजिए। देखिए तो phi E is equal to क्या हो जाएगा, integral E dot D S पहले सरफेस के लिए, ठीक है, plus integral E dot D S दूसरे सरफेस के लिए, और तीसरे के लिए ऑलरेडी जीरो है, उसको लिखने की जरूरत नहीं है। ये सरफेस इंटीग्रल होगा क्योंकि ओपन शीट है, ये, ये क्लोज नहीं है, ठीक है। चार्ज आपने वो क्लोज कर दिया है तो क्लोज लिख भी सकते हो, नहीं भी लिख सकते हो, कोई जरूरत नहीं है। ई और डी एस के बीच एंगल कितना है, जीरो डिग्री, तो ये हो जाएगा surface integral E D S cos zero plus surface integral E D S cos zero, cos zero one होता है, ये ई डी एस दो बार आया हुआ है तो ये आ जाएगा टू ई, और डी एस का जब इंटीग्रल करोगे तो ये आ जाएगा एरिया टू ई इंटू ए। ये आपने फ्लक्स निकाला है, हर जगह पहले आप फ्लक्स निकालेंगे फिर गॉस साहब से बात करेंगे, ठीक है, वरना गॉस साहब कहेंगे पहले हम ही क्यों डिस्टर्ब करते हो, ठीक है। तो देखिए गॉस साहब क्या कहते हैं, by Gauss theorem, by Gauss theorem flux क्या हो जाएगा, Q upon epsilon naught. Q क्या है, इस पूरे शीट को जो चार्ज दिया है वो हमने क्यू नहीं माना है, वो तो हमने बोरा भर का चार्ज दिया है, वो हमने मालूम भी नहीं कितना दिया है, ठीक है। यहां देखिए जरा ध्यान से, इस सरफ, इस जो आपने गॉसियन सरफेस खींचा है इसका एरिया आपने क्या लिया है, इसका एरिया आपने लिया है ए, और सिग्मा क्या होता है, यूनिट एरिया का चार्ज, तो ए एरिया का चार्ज कितना हो जाएगा, सिग्मा ए, तो ये हो जाएगा sigma A upon epsilon naught. ये गॉस के हिसाब से फ्लक्स है, ये मेरे हिसाब से फ्लक्स है। तो बाय इक्वेशन वन एंड टू इन दोनों को क्या करेंगे, इनको हम इक्वेट कर देंगे, कर दीजिए इक्वेट।
तो ये हो जाएगा two E into A is equal to sigma A upon epsilon naught, तो E is equal to sigma upon two epsilon naught. ये किसी भी plane sheet के <coughs> दोनों तरफ electric field होता है, यहां भी इतना ही होगा और मैं इधर की बात करूंगा तब भी पूरा गॉसियन सरफेस लेना पड़ेगा, वहां भी electric field नहीं होगा। एक बड़ा कंफ्यूजन की स्थिति होती है कि जब मैं इस पॉइंट पे electric field निकाल रहा हूं तो ये तो डायरेक्शन अपोजिट है, तो हमने जोड़ा क्यों? ये बड़ा कंफ्यूजन है, स्टूडेंट बहुत ही पूछता है। देखिए एक्चुअली में electric field, इलेक्ट्रिक फ्लक्स का कंसेप्ट क्या है? एक तो स्केलर क्वांटिटी है, ई डॉट डी एस होता है। दूसरी बात, आप निकालते हैं flux passing through the entire Gaussian surface. ये पूरा गॉसियन सरफेस है, इस पूरे से कितना फ्लक्स पास हो रहा है, चार्ज इसके बीच में यहां कहीं इनक्लोज है, इसलिए टोटल को ऐड किया गया है, ठीक है, ये इसका कारण है। इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक देखिए, ये application of Gauss theorem चल रहा है, इसकी वजह से इसमें बहुत सारी हेडिंग्स होंगी, कुछ हम अभी डिस्कस करेंगे, कुछ नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे, क्योंकि ज्यादा हो जाएगा एक वीडियो में। देखिए इसके बाद आता है, यानी किसी भी शीट के नजदीक, किसी भी plane sheet के नजदीक electric field का फॉर्मूला क्या होता है, sigma upon two epsilon naught. हमने यहां पर आर जो डिस्टेंस है हमने नहीं ली है, यानी कि doesn't depend upon the distance at which point you are finding the electric field. अब आप कहेंगे सब क्यों नहीं डिपेंड करेगा, दूर जाएंगे तो electric field, हाँ ठीक है वीक हो जाएगा, वो एक अलग बात है, लेकिन आर नहीं यहां पर आया हुआ है, हम वेरी क्लोज पॉइंट यहां ले रहे हैं, point is very close to, to this point. क्यों? देखो ध्यान से, अगर शीट के आप क्लोज नहीं जाएंगे, ये दो कारण है, एक तो इनफाइनाइट शीट का एक कंसेप्ट ही अजीब है, इनफाइनाइट शीट हो नहीं सकती। हम क्या करते हैं, इस शीट के बहुत नजदीक आते हैं, तो बहुत नजदीक आएंगे किसी चीज के, बहुत नजदीक, एक बहुत बड़ा विशालकाय आदमी है, उसके बहुत नजदीक आप पहुंच जाइए, उसके पेट के पास से मुँह लगाइए, तो ऐसे उसका मुंह देखना पड़ेगा आपको, लगेगा अरे दादा बहुत बड़ा आदमी है, और दूर से देखिए तो आपको उतना बड़ा नहीं दिखाई पड़ेगा। तो एक तो हम बहुत जो पॉइंट ले रहे हैं very close to this sheet है, पहली बात। दूसरी बात, जब ये electric field ये निकलेगा ना इधर, तो जब थोड़ी दूर बाद electric field थोड़ा सा कर्व लाइंस लेना शुरू कर देगा। अब आप तो कह रहे हो कि ई और डीएस के बीच में एंगल कितना है, आप जीरो डिग्री ले रहे हो, तो जीरो डिग्री कब ले सकते हैं, जब आप बहुत इसके क्लोज हो। अगर आप दूर जाएंगे तो लाइंस धीरे-धीरे कर्व बन जाएंगी, इसलिए ये पॉइंट बहुत नजदीक है आर से, इसीलिए इसका कोई मतलब नहीं रखा गया, ठीक है। अब जरा देखिए अगला टॉपिक क्या है। अगला है कि electric field intensity electric field intensity just outside a charge conductor, just outside a charge conductor, charged conductor. अभी हमने बताया कि नॉन कंडक्टर क्या होता है। अब आप कहेंगे साहब नॉन कंडक्टर को तो चार्ज नहीं कर सकते, उसका चार्ज इलेक्ट्रॉन नहीं होते क्या उसमें? किसी नॉन कंडक्टर में इलेक्ट्रॉन नहीं होते, होते हैं, ठीक है। वहाँ जो चार्ज दिया जाता है वो जहाँ पे दिया जाता है वहीं पे रख जाता है, तो पूरे उसमें डिस्ट्रीब्यूट होता है। इसका जो इलेक्ट्-, जो इलेक्ट्रॉन होगा, जो चार्ज होगा, इलेक्ट्रॉन ने कहिए चार्ज कहिए, वो उसके आउटर सरफेस पे रिसाइड करता है। तो हमने कहा ये एक चार्ज कंडक्टर है, एक मोटा चार्ज कंडक्टर हम ले लिया, ठीक है। अब भाई आप कहेंगे मोटा क्यों लिया भाई? प्रॉब्लम आप कह रहे हो कि चार्ज उसके आउटसाइड सरफेस में होता है, और जब इतना पतला सरफेस होगा आउट हो ही या नहीं उसमें, तो थोड़ा मोटा सरफेस लोगे तब उसमें आउटसाइड होगी ना। तो इसमें एक सरफेस वन है और एक सरफेस टू है, ठीक है। हमने इसको पॉजिटिव चार्ज दिया तो ये चार्ज इसके आउटर सरफेस पे लाई करेगा, यानी यहाँ दो सरफेस हो गए, वन सरफेस और टू सरफेस। तो पहले इसकी थ्योरी लिखेंगे कि सपोज, uh, चार्ज कंडक्टर या charge plate is there, charge plate is there, plus Q charge is given to the plate and sigma is the surface charge density. देखिए जो सरफेस चार्ज डेंसिटी हो जाएगी वो क्या हम मानेंगे, सिग्मा मानेंगे। और there is a point P at which the electric field is to be determined. इस पॉइंट पे आपको electric field की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। अभी हमने बताया कि electric field किसी plane sheet की वजह से sigma upon two epsilon naught होता है, तो यहाँ पर ये लगभग एक plane sheet मानी जाएगी। अगर आप इसको बिल्कुल एक ऐसे मान लें, जैसे आपने ये एक, एक मिनट, जैसे आपने एक मोटा कंडक्टर ये लिया तो एक ये plane sheet मान लें, एक ये plane sheet मान लें, ठीक है। तो plane sheet की वजह से क्या होगा, देखिए electric field at P due to first surface, surface one, surface one, तो ई वन मान लिया, क्या होगा, sigma upon two epsilon naught. Direction क्या होगी, प्लस से दूर, प्लस से माइनस हम नहीं याद कराते हैं, प्लस से दूर, ये ई वन होगा, ठीक है। ये पॉइंट इधर लो या इधर लो। फिर electric field at P due to surface two, दो सरफेस ले लीजिएगा, ये टू ऐसे बनाइए, सरफेस टू ई टू, ये भी होगा sigma upon two epsilon naught, इसकी वैल्यू भी प्लस से दूर हो जाएगी ई टू। तो जब net electric field at P निकालोगे तो क्या करोगे, दोनों को प्लस कर दीजिए। Net electric field, electric field at P, E is equal to E one plus E two is equal to sigma upon two epsilon naught plus sigma upon two epsilon naught is equal to sigma upon epsilon naught. जरा थोड़ा कंफ्यूज मत होइएगा, अगर आपसे infinite plane sheet कहेंगे तो sigma upon two epsilon naught, और कोई प्लेट कहेंगे थोड़ी मोटाई भी उसमें होगी तो उसमें सिग्मा अपान एप्सिलॉन नॉट होता है, वो चाहे इस पॉइंट पे ले लीजिए चाहे इस पॉइंट पे ले लीजिएगा। <clears throat> ठीक है, अब एक इसका स्पेशल केस ले लीजिएगा कि अगर दो प्लेट्स रखी हुई हैं तो कैसे electric field निकालेंगे। <clears throat> इसी का स्पेशल केस है, electric field intensity, intensity, बड़ी बड़ी हेडिंग यहां बहुत बड़ी बड़ी है, intensity in between and outside, in between and outside two non conducting positively and negatively charge plates, two non conducting आ गया, ध्यान समझिएगा, पहले वाला है ये non conducting positively and negatively charged plate या शीट। दो शीट्स हैं, एक पॉजिटिव है उसके बीच में और उसके आउटसाइड आपको electric field निकालना है। ठीक है, देखिए ये एक शीट है, कैसी है, नॉन कंडक्टिंग शीट, जो पहला वाला प्रूफ कराया हमने, ये शीट नंबर वन है। ठीक है, इसको आपने चार्ज दिया, प्लस चार्ज दिया, ये पॉजिटिव चार्ज दिया आपने, इसकी सरफेस चार्ज डेंसिटी आप सिग्मा मान लेते हैं, बराबर भी हो सकती है दोनों में, अलग-अलग भी हो सकती है, फिलहाल हम सेम मान के चल रहे हैं। और ये दूसरी प्लेट है, ये दूसरी प्लेट है, इसको आपने नेगेटिव चार्ज दिया और इसकी सरफेस चार्ज डेंसिटी भी आपने सिग्मा मान रखी है, अलग भी हो सकती है। देखिए अब पहली प्लेट की वजह से electric field कितना होगा, कहां होगा, वो बात की बात है। Electric field due to plate one E one is equal to क्या होगा, sigma upon two epsilon naught. हमने क्या कहा, ये सिग्मा जो है वो सिग्मा वन सिग्मा टू भी हो सकता है, ठीक है। सिग्मा वन लिख दो, ये सिग्मा वन कर दो, इसको सिग्मा टू कर दो, इक्वल मत लिखिएगा, sigma one upon two epsilon naught, ठीक है। और electric field at P due to, at P ने लिखिए ड्यू टू प्लेट टू, क्योंकि पॉइंट हमने क्लियर नहीं किया है, plate two, E two is equal to sigma two upon two epsilon naught. अब जरा समझिएगा, अगर पॉइंट पी पे आपको निकालना है, पी कहां पर है, बिटवीन द प्लेट, तो ई वन की डायरेक्शन क्या होगी, इसकी वजह से प्लस से दूर और ई टू की वजह से माइनस की ओर। तो जब net electric field, net electric field at P निकालेंगे ई, तो क्या करेंगे, दोनों ई वन ई टू क्या करेंगे, दिख रहा है आपको, दोनों को प्लस कर देंगे, तो E is equal to E one plus E two, तो हो जाएगा E one plus E two is equal to sigma one upon two epsilon naught plus sigma two upon two epsilon naught, one upon two epsilon naught common हो जाएगा, तो आएगा sigma one plus sigma two. इसको एक क्वेश्चन फिलहाल वन डाल दीजिए, ठीक है। अगर पॉइंट, अब दूसरा आपको आउटसाइड लेना है, अब आउटसाइड पॉइंट यहां भी हो सकता है पी डैश और यहां भी हो सकता है, तो एट पी डैश से लिखेंगे, at P dash net electric field, देखिए प्लस की वजह से दूर की ओर ई वन और माइनस की वजह से पास की तरफ ई टू, तो नेट electric field या तो E one minus E two होगा या तो E two minus E one होगा। तो हम मान लेते हैं ई वन बड़ा है, तो E is equal to E one minus E two is equal to, यहां रखेंगे तो one upon two epsilon naught sigma one minus sigma two, तो ये आपका टू हो गया, ठीक है। अब यहां पर एक स्पेशल केस लिख दीजिएगा, अब इसमें चेंज करिए, स्पेशल केस, स्पेशल केस, अगर हमें मान लें कि ये दोनों के sigma one sigma two same है और हम इसकी वैल्यू क्या मान लें, सिग्मा, इसको हमने से माना सिग्मा है, तो by equation one E is equal to क्या हो जाएगा, यहां रखिए जरा, One upon two epsilon naught two sigma हो जाएगा, यानी सिग्मा अपान एप्सिलॉन नॉट। ये बहुत ध्यान से याद रखिएगा कि दो प्लेट के बीच में अगर electric field निकालना है तो सिग्मा अपान एप्सिलॉन नॉट होता है। दो प्लेट, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव, कैपेसिटर में यूज होगा डायरेक्ट, ठीक है। एंड बाय इक्वेशन टू ई कितना हो जाएगा, जीरो, क्योंकि ये सिग्मा माइनस सिग्मा जीरो आएगा। तो ये आपका दो तीन टॉपिक हो गए electric field के। इसके बाद एक लेक्चर और देंगे, उसमें पूरा एक खत्म हो जाएगा, इसको देख लीजिएगा। ओके, थैंक यू।